तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए गर्मियों का एक ख़ास रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही ख़ास है, बहुत ही स्पेशल है। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ जयंती और jayanti kitchen queen में तहे दिल से स्वागत है। हमेशा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और अपनी फैमिली के साथ रहिए। तो फ्रेंड्स, फलों का राजा आम ऐसा माना गया है और ऐसा है भी फ्रेंड्स। और आम जो है कई लोगों का पसंदीदा फल होता है। ये स्वाद के साथ साथ इसमें कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो क्यों ना इस आम की जो समर स्पेशल रेसिपी है वो मैं आपके साथ आज शेयर कर दूं। आम से मैं दो तरह की रेसिपी आपको बताऊंगी। रेसिपी एक रहेगी बट दो तरह की खास रेसिपी मैं आपको बना के दिखाऊंगी। तो चलिए फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने नॉन स्टिकी पैन लिया है। कोशिश यही कीजिएगा कि नॉन स्टिकी बर्तन में ही इस रेसिपी को आप बनाइए। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने 750 ml यहाँ पे मैंने मिल्क लिया है जो कि फुल फैट क्रीम ये मिल्क है। पहले इसे मैंने उबाल लिया था, अभी ये रूम टेम्परेचर पे है और वही मिल्क को मैंने यहाँ पे लिया है। यहाँ पे फ्रेंड्स 250 ग्राम मैंने आ, मालदा आम लिया है जो कि यूपी बिहार में बहुत ही आ, ये ख़ास ये आम माना गया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स इसके पीसेस हमने कर लेने हैं और इसके पीसेस को भी बारीक पीसेस में कट कर लेनी है। तो इस तरह से मैं कट करके इसलिए बता रही हूँ फ्रेंड्स कि इसके पल्प जो हैं आसानी से इसके छिलके से उतर जाते हैं। और ये देखिए हमारे जो पीसेस हैं ये छोटे-छोटे टुकड़े में इस तरह से अलग हो गए हैं। और इस पीसेस को फ्रेंड्स मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसे स्मूथ पेस्ट बना लेना है। और ये देख सकते हो दूसरे वाले पीसेस को भी मैंने कट कर लिया है और इसे भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़े में यानी छोटे-छोटे पीसेस में मैंने इस तरह से कट करके इसे नाइफ की हेल्प से इस छिलके से इसके पल्प को इस तरह से हमने अलग कर लिया है। और ये सारे पल्प को मैंने मिक्सर जार में डाल के यहाँ पे स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेनी है। तो मैंने छोटे वाले ही यहाँ पे जार लिया है, इसके लीड को लगा दिया है और ये देखिए हमारा पेस्ट जो है कुछ इस तरह से बन के तैयार हो गया है। फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसे क्लोज से। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हो ये बहुत ही स्मूथ पेस्ट यहाँ हमारा तैयार हो गया है। और यहाँ जो मैंने पैन में जो मिल्क लिया था यहाँ उबाल आने लगा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे हमने फोर टेबलस्पून चीनी ऐड किया है। तो चीनी फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे हमने कटे हुए आलमंड को इसमें डाल दिया है, तो ड्राई फ्रूट्स भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ लीजिएगा। मैंने वन फोर्थ कप यहाँ पे कटे हुए आलमंड को यहाँ पे डाला है। फ्रेंड्स ये जो मिल्क है जो मैंने 750 ml लिया था, इसे तकरीबन हमें हाफ कर लेना है फ्रेंड्स। आप यहाँ पे देख सकते हो साइड में जो मलाई लगी हुई है उसे भी स्क्रैप करते हुए इसी मिल्क में मिलाते जाना है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक इलायची को कूट कर डाल दिया है और आप यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। और ये देखिए यहाँ पे हमारा जो मिल्क था बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है ठंडे होने के बाद फ्रेंड्स, और ये गाढ़ा हो जाएगा। और ये सारा प्रोसेस आप फ्लेम को मीडियम रख के ही कीजिएगा। और ये देखिए हमने इसे ठंडा कर लिया है और ठंडे होने के बाद आप देख सकते हो हमारा जो रबड़ीदार यहाँ पे जो मिल्क है कुछ इस तरह से बन के तैयार हो गया है। तो आज की जो रेसिपी है फ्रेंड्स वो है मैंगो रबड़ी और mango rabri iicream की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे जितने हमारे पेस्ट बन के तैयार हुए थे सारे पेस्ट को मैंने ये रबड़ी में मैंने डाल दिया है और इसे भी हमने कंटिन्यूसली इस तरह से चला दिया है। इसलिए मैंने कहा था कि चीनी जो है फ्रेंड्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे लीजिएगा, क्योंकि आम के पल्प जैसे ही इसमें जाएंगे इसका टेस्ट और ज़्यादा, ज़्यादा हो जाता है। इसलिए यहाँ पे चीनी आप थोड़ा कम ही यहाँ पे ऐड कीजिएगा। यहाँ पे मैंने छोटे वाले कप लिए हैं, आप छोटे वाले ग्लास भी यहाँ पे ले सकते हो और इसकी प्रेजेंटेशन आप अपने अकॉर्डिंग कीजिएगा। यहाँ पे छोटे-छोटे हमने कप को लेके और जो हमारी मैंगो रबड़ी थी मैंने यहाँ पे इसमें डाल दिया है और इसे बिल्कुल चिल्ड करके आप इसे इंजॉय कर सकते हो। बहुत माइंड ब्लोइंग ये रेसिपी है फ्रेंड्स, और समर में तो ये बहुत ही रिफ्रेश कर देने वाली ये रेसिपी है फ्रेंड्स। अगर जब बच्चे स्कूल से आते हैं या फिर हस्बैंड ऑफिस से आते हैं तो उन्हें जब आप दोगे तो आपके बच्चे और आपके हस्बैंड बहुत ही रिफ्रेश फील करेंगे। और यहाँ पे इसकी डेकोरेशन के लिए मैंने कटे हुए आलमंड को बारीक कट कर लिया था, ऊपर से मैंने रख दिया। और साइड में फ्रेंड्स हमने मैंगो के पीसेस को हमने बारीक कट कर लिया था और उसे टूथपिक की हेल्प से मैंने इसके साइड में यानी इसके किनारों में मैंने इस तरह से मैंने डाल दिया है। बहुत ही प्यारी सी रेसिपी है, इसे ज़रूर बनाइएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स mangoicream बनाने के लिए फ्रेंड्स वही रबड़ी रहेगी और उसे मैंने छोटे-छोटे मिट्टी के बाउल में मैंने डाल दिया है। आप चाहो तो मटका में भी इसे डाल सकते हो। और यहाँ पे इसकी भी डेकोरेशन हमने कर देनी है। तो मैंने कटे हुए जो हमारे आम के जो पीसेस थे वो मैंने दोनों बाउल में डाल देनी है। और यहाँ पे फ्रेंड्स कुछ ड्राई फ्रूट्स आप बारीक कट करके ऊपर से आप डाल दीजिएगा। ड्राई फ्रूट्स कोई भी आप ले सकते हो। यहाँ पे फ्रेंड्स जो प्रेजेंटेशन मैं कर रही हूँ, जो हमारे दूसरे आम जो हमारे बचे हुए थे उसे मैंने कट करके यहाँ पे लिया है। और रबड़ी जो हमने तैयार की थी फ्रेंड्स 750 ml milk में हमने 250 ग्राम या फिर 300 ग्राम का आप मैंगो इसमें आप यूज कर सकते हो। That means mango के पल्प को आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे हमने बारीक कट किया है आलमंड को और ऊपर से हमने डेकोरेशन कर दी है, यानी कि मैंगो के पीसेस के ऊपर हमने कटे हुए ड्राई फ्रूट से डेकोरेशन कर दी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप बटर पेपर या फिर एल्युमिनियम फॉइल को ऊपर से आप लगा के और रबड़ लगा दीजिएगा और इसे फ्रीज़ में तकरीबन ओवरनाइट या फिर 10 से 12 घंटे के लिए आप फ्रीज़ में रख दीजिएगा। मैंने इसे फ्रेंड्स ओवरनाइट के लिए फ्रीज़ में रखा था और ओवरनाइट के बाद जब हमने मॉर्निंग में यहाँ पे रबड़ को हटाया और यहाँ पे हमने बटर पेपर को हटाया है तो ये देखिए हमारी mango rabri आइसक्रीम कुछ इस तरह से बन के तैयार हो गई है और बहुत ही प्यारी है, बहुत ही अच्छी ये बन के तैयार हुई थी। आप इसे क्लोज से देख सकते हो फ्रेंड्स। और ये mango rabri आइसक्रीम खाने में बहुत ही सॉफ्ट थी, तो इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए और अपने सुझाव को हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमारी रेसिपी फ्रेंड्स अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, वहाँ हमारा पेज jayanti kitchen queen से ही है। तो फ्रेंड्स खाते रहिए, खिलाते रहिए और खुश रहिए और हमारी प्यारी प्यारी सी रेसिपी बनाइए, एंजॉय कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसे शेयर कीजिए। मिलती हूँ प्यारी सी रेसिपी के साथ jayanti kitchen queen में, तब तक के लिए thanks for watching my channel.